दोस्तों, आजकल समय से पहले सफ़ेद बाल होने की समस्या काफ़ी बढ़ गई है। छोटे छोटे बच्चों में भी ये समस्या देखी जा रही है। इस समस्या का आप कैसे ही घर पर सॉल्व कर सकते हैं, उसके लिए मैं यहाँ पर आपके साथ एक बहुत ही अच्छी रेमेडी शेयर करूँगी। जो भी लोग केमिकल डाई का यूज़ नहीं करना चाहते हैं, वो इसको यूज़ कर सकते हैं अपने लिए। इसमें हमने जो भी चीज़ें यूज़ की हैं, वो बहुत ही नेचुरल और प्योर हैं। ये आपके बालों को काला करने में बहुत हेल्प करेंगी। इससे पहले हम video स्टार्ट करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक मेरा video LIKE नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी इसे ज़रूर कर लें। तो आइए अब video स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले जो चीज़ आपको चाहिए वो है कलौंजी। देखिए कलौंजी में इतनी पावर होती है कि ये आपके गंजे सर में बाल उगा सकता है, आपके सफ़ेद बालों को वापस से काला करने में हेल्प करता है। यानी जो बाल समय से पहले सफ़ेद हो चुके हैं उन्हें वापस से काला करने में हेल्प करता है। यहाँ पर आपको दो टेबल स्पून कलौंजी लेना है और उसे तवे में अच्छे से रोस्ट करना है। इस कलौंजी को आपने तब तक भूनना है जब तक कि ये अच्छे से काली ना हो जाए, यानी हल्का सा जल ना जाए। तो इसको भूनते रहिए और चट चट की जो है आवाज़ आपको सुनाई देगी और साथ ही साथ आपको धुआं उठते भी दिखेगा, तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आप इसकी जो आंच है वो हल्की हल्की कर लें और उसके बाद इसे अब भूनते रहें। जब ये आपके अच्छे से भून जाए तो इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। देखिए ये जो चीज़ है ये बहुत ही नेचुरल है, बहुत ही powerful है। आप चाहें तो कलौंजी oil भी अपने लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जब आपका ये कलौंजी ठंडी हो जाए तो आपने इसको मोटार पेस्टल में या किसी भी तरीके से ग्राइंडर में या किसी भी जिसमें भी आप कंफर्टेबल फील करें उसमें आप इसको अच्छे से पीस के इसका पाउडर बना लें। देखिए पाउडर आपने इसका बहुत ही महीन पाउडर बनाना है। अगर आप इसे अच्छे से पीसेंगे नहीं तो बाद में जो ये आपको एप्लीकेशन में प्रॉब्लम करेगा और आपके बालों में अच्छे से लगेगा नहीं, इसलिए इसको अच्छे से कूट लें या फिर पीस लें। आप कलौंजी को ज़्यादा अमाउंट पे भून कर पाउडर बनाकर भी स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको इसका इस्तेमाल करना है तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो हमारा कलौंजी है वो अच्छे से पीस चुकी है। उसके बाद आपने इस कलौंजी को एक बाउल में निकाल लेना है। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जिन्हें सफ़ेद बालों की समस्या बहुत ज़्यादा है तो मैंने चैनल पे और भी बहुत सारे oil शेयर किए हैं, आप जाके उनको अपने लिए चेकआउट कर सकते हैं। वो आपको बहुत हेल्प करेंगे आपके सफ़ेद बालों को वापस से काला करने में। यहाँ पर जो हमारा पाउडर है वो उसे आप एक बाउल में ले लें और उसके बाद यहाँ पर आपने इसमें ऐड करना है एक टेबल स्पून मस्टर्ड oil. देखिए जो मस्टर्ड oil है वो भी बहुत अच्छा काम करता है आपके बालों के लिए। अगर आपके पास सरसों का तेल नहीं है तो इसकी जगह आप तिल का तेल या नारियल का तेल भी ले सकते हैं, लेकिन जो नारियल का तेल होता है वो सर्दियों में जम जाता है, तो इसलिए हो सके तो नारियल का तेल इस्तेमाल ना करें। अब इन दोनों को आप अच्छे से आपस में मिक्स कर लें। अगर आपको oil कम लग रहा है तो इसमें आप oil एक से दो चम्मच और भी ऐड कर सकते हैं इसको पतला सा पेस्ट बनाने के लिए। देखिए ये हमारा Natural Dye है। एक बार में आपको इसका result नहीं दिखेगा, आपको इसे हफ्ते में एक से दो बार एप्लीकेशन करना है।
आ, कम से कम आधे से एक घंटे तक इसको अपने बालों में लगे रहने दीजिए और फिर उसके बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं। जो भी जन केमिकल डाई का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं और वो घर पे ही कुछ नेचुरल चीज़ यूज़ करना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, तो उनको ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए। देखिए, एक ही एप्लीकेशन में आपको इसका रिज़ल्ट नहीं दिखेगा। इस डाई का इस्तेमाल कोई भी कर सकता है, चाहे वो बच्चे हों, बूढ़े हों या जवान हो। बस ये ध्यान रखिएगा कि आप इन चीज़ों से allergic ना हो। अगर आप allergic हैं तो आप स्किप कर सकते हैं इसको। आप इसको ज़्यादा अमाउंट में बनाकर स्टोर करके भी रख सकते हैं। अगर सर्दियों का दिन है तो आप इसको बाहर ही रख सकते हैं। अगर गर्मियों के दिन में आपने इसको बनाया है तो आप इसे रेफ्रिजरेट कर लीजिए। I hope कि आप इसको अपने लिए ज़रूर ट्राई करेंगे, आपको बहुत ही अच्छे result देगा। अगर video अच्छा लगा तो video को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय एंड THANK you.